नमस्कार, खेत खलिहान कार्यक्रम में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, सब्जियां हमारे भोजन का प्रमुख हिस्सा है। साथ ही सब्जियों की खेती करके हमारे किसान अच्छी आमदनी प्राप्त करते हैं। जो छोटे किसान हैं, सीमांत किसान हैं, जो अनाज की खेती नहीं कर सकते हैं, वो अभी थोड़ी ज़मीन में बहुत अच्छी आमदनी प्राप्त करते हैं। लेकिन हमारे किसान पारंपरिक विधि से सब्जी खेती करते हैं, उनको जितना लाभ मिलना चाहिए उतना लाभ नहीं मिल पाता है। तो आधुनिक विधि से आप सब्जियों की खेती कैसे करेंगे, इस विषय पर आज हम आपको जानकारी दिलाना चाहेंगे। और इस उद्देश्य से हम आए हुए हैं कृषि विज्ञान केंद्र परसौनी, पूर्वी चंपारण। हमारे साथ में है डॉक्टर अभिषेक प्रताप सिंह, जो इस केंद्र के बड़े वैज्ञानिक हैं, साथ ही प्रभारी भी हैं इस संस्थान के। आपका स्वागत है। हम आपको इनसे जानकारी दिलाना चाहेंगे तो आधुनिक विधि से आप सब्जियों की खेती कैसे करेंगे। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहते हैं कि जो पारंपरिक विधि से हमारे किसान सब्जियों की खेती करते हैं तो उनको जितनी आमदनी मिलनी चाहिए उतनी आमदनी उनकी नहीं हो पाती है। आजकल सब्जियों की खेती में भी नई नई विधियाँ अपनाई जा रही हैं और कृषि विज्ञान केंद्रों के द्वारा, विश्वविद्यालय के द्वारा, कृषि वैज्ञानिकों के द्वारा बहुत कुछ इस पर शोध भी हुआ है, बहुत कुछ काम भी हो रहा है। तो पारंपरिक विधि और आधुनिक विधि, क्या अंतर है दोनों में?
जो पारंपरिक विधि से जो किसान सब्जी की खेती करते थे तो निश्चित तौर पर सब्जी की खेती में उतना फ़ायदा नहीं हो पाता था जितना फ़ायदा होना चाहिए था। लेकिन जब आज के समय में जो आधुनिक विधि जो सब्जी के उत्पादन के संबंध में चल रहा है, उसमें किसान भाई अपने कृषि विज्ञान केंद्र चाहे नज़दीकी जो सरकारी संस्था वहाँ से जानकारी लेकर के जो कर रहे हैं, उसमें निश्चित तौर से फ़ायदेमंद है। अब इससे मान लीजिए पारंपरिक विधि से जो सब्जी खेती करते थे तो उसका जो हमारा जो उत्पाद होता था वह बाज़ार के लायक नहीं होता था। तो इससे क्या होता था कि उनको उतना उचित मूल्य नहीं मिल पाता था और लागत भी किसान भाइयों का हमारा ज़्यादा बढ़ जाता था। तो अभी आप जहाँ पे खड़े हैं, आप देख रहे होंगे इसके पीछे टमाटर का पौधा लगा हुआ पॉली हाउस के अंतर्गत, अभी खीरा का पौधा लगा हुआ होगा। एक एक पौधा से किसान भाई जो परंपरागत तकनीक के द्वारा और आधुनिक तकनीक के द्वारा ज़मीन आसमान का दोनों में अंतर हो रहा है। इसमें आप देख रहे होंगे कि हमारा पौधा ना स्वस्थ है, पूरी तरीके से। और किसान भाई भी जानते हैं जब पौधा जब स्वस्थ रहेगा तो अच्छा उत्पादन देगा, जब अच्छा उत्पादन होगा तो उनका बाज़ार भाव भी अच्छा मिलेगा। तो इस तरह से आधुनिक खेती को अपना करके किसान भाई सब्जी खेती से काफ़ी फ़ायदा ले सकते हैं।
सब्जियों के अनेक प्रकार है, अनेक तरह के प्रभेद भी हैं और जहाँ तक पॉली हाउस में या नेट हाउस में जो सब्जी खेती हमारे किसान करते हैं तो हर तरह की सब्जी की खेती इसमें संभव है कि कुछ खास तरह की खेती जिससे किसानों को अच्छी आमदनी हो।
पॉली हाउस में मुख्य रूप से हम ऐसी सब्जी का समावेश करते हैं जो सब्जी हमारे नीचे से लेकर के काफ़ी ऊपर तक जो है चढ़ने वाला होता है। जैसे टमाटर को हम एक पौधा से जो है कम से कम 20 किलो 25 किलो टमाटर ले सकते हैं। इसका हाइट हमारा पाँच फीट छः फीट तक जाता है। वही हाल हमारा खीरा का है। तो खीरा में भी अगर मान लीजिए हम बात करते हैं तो 50 गुणे तीस सेंटीमीटर पर अगर हम खीरा लगाते हैं तो 1000 वर्ग फीट के एरिया में हमारा जो है खीरे का औसत उत्पादन 250 से लेकर के 300 क्विंटल तक होता है। अगर खीरा का औसत मूल्य अगर किसान भाई को बीस रुपये किलो बिकता है तब भी हम लगभग पाँच लाख रुपए का खीरा हम साल भर में बेच सकते हैं। तो इस प्रकार से पॉली हाउस हमारे किसानों के लिए काफ़ी वरदान है। और पॉली हाउस में अगर हम आधुनिक तकनीक को और थोड़ा सा अपना लेते हैं तो साल भर में हम कम से कम दो बार और अधिकतम हम तीन बार खेती खीरा का कर सकते हैं। और हम अगर लागत की बात करेंगे तो लागत में मुख्य रूप से हमारा पॉली हाउस का अगर हम खर्चा की बात करें, ईएमआई की बात करें जो हम सब्सिडी लेते हैं, इसमें केंद्र सरकार का पचास प्रतिशत अनुदान होता है और राज्य सरकार का हमारा पंद्रह से लेकर के बीस प्रतिशत तक अनुदान होता है। तो इस प्रकार से अगर एक लाख रुपया पॉली हाउस का खर्चा का एक साल में बात करें और खेती करने का खर्चा हमारा एक डेढ़ लाख रुपया होता है तो ढाई लाख रुपया खर्चा करके हम एक फसल से ढाई लाख रुपया शुद्ध आमदनी कर सकते हैं। अगर हम उसी पॉली हाउस में हम तीन बार लगातार फसल ले सकते हैं खीरा का, तो कम से कम छः लाख रुपया बीस रुपया प्रति किलोग्राम के हिसाब से बेच करके कर सकते हैं। अगर दस रुपया किलो हमारा खीरा बिकता है तब भी हम तीन लाख रुपया साल भर में आमदनी ले सकते हैं। यह हमारा बाहर के खुले खेत में नहीं हो सकता है। और पॉली हाउस में सब्जियाँ एक तरह से संरक्षित दशा में होती हैं, चूँकि बाहरी वातावरण से प्रभावित नहीं होती हैं। और जो पॉली हाउस से जो उत्पादन निकलता है वह बाजार भाव में भी काफ़ी मतलब चमकीला होता है, उसका जल्दी से ग्राहक उसको क्रय कर लेते हैं। इसलिए पॉली हाउस किसानों के लिए एक प्रकार से वरदान साबित हो रहा है।
आपके संस्थान में मैंने देखा है कि बहुत सारी दूसरे तरह की भी सब्जियाँ लगी हुई हैं। कुछ रंगीन पत्ता गोभी है, ब्रोकली है, मूली जो है खास करके लाल मूली है। तो इस तरह का जो पौधा है जिसकी खेती आपके यहाँ बाहर में कर रहे हैं आप, वह उसके बारे में कुछ हमसे जानकारी प्राप्त करना चाहेंगे।
देखिए, मूली हमारे पास लाल मूली है, ब्रोकली है। इसका मुख्य उद्देश्य है कि हम लोग जो है खाद्य सुरक्षा में आत्मनिर्भर होते जा रहे हैं, तो हमारा उद्देश्य यह भी है कि हम पोषण सुरक्षा में भी आगे बढ़ें। तो अगर हम वहीं पत्ता गोभी का सेवन करते हैं, चाहे फूल गोभी का सेवन करते हैं, तो उसके वनस्पति अगर हम ब्रोकली का सेवन करते हैं तो उससे के तुलना में कई गुना विटामिन प्रोटीन ज़्यादा हमारे शरीर में जाता है। और लाल मूली का सेवन करते हैं तो सफ़ेद मूली से ज़्यादा पौष्टिक लाल मूली होता है, उसमें विटामिन मिनरल का भी ज़्यादा मात्रा होता है। चूँकि कृषि विज्ञान केंद्र का मुख्य उद्देश्य यही है कि किसानों की आर्थिक स्थिति में सुधार आए और जो भी किसान अपना भोजन करें उनके भोजन में क्वालिटी होना चाहिए।
अब शस्य क्रिया के बारे में जानना चाहेंगे, जो पॉली हाउस में खास करके दो तरह की सब्जियों के बारे में, खीरा और टमाटर, उसकी जो प्रक्रिया होगी खेती की, उसमें पॉली हाउस में उसकी तकनीक होगी, उसके बारे में आप हमको जानकारी दीजिए। और बीज वगैरह की उपलब्धता, पोषक प्रबंधन उसका, सिंचाई की व्यवस्था, चूँकि इसमें ड्रिप इरिगेशन वगैरह की बात आती है, तो इसके बारे में कुछ विस्तार से आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, पॉली हाउस में हम सब्जी की खेती की बात करते हैं तो सब्जी का खेती हमारा रासायनिक खादों पर ज़्यादा हमको निर्भरता नहीं रहनी चाहिए। हमको ऑर्गेनिक मैटर को ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पॉली हाउस में डालना चाहिए। अगर हम बात करें प्रति वर्ग मीटर के हिसाब से तो 15 से लेकर के 20 किलोग्राम गोबर का सड़ा हुआ खाद अगर पॉली हाउस में डालते हैं तो हमारा मिट्टी का तैयारी हो जाता है। और एन पी के जो जहाँ तक बात है उसका आधा मात्रा हम बेसल डोज में डाल दें। और उसके बाद अगर हमारे पॉली हाउस में ड्रिप लगा हुआ है तो ड्रिप के माध्यम से एन पी के का मिश्रण आता है, उन्नीस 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 का आता है, बीस बीस का ग्रेड आता है, इसको हम ड्रिप के माध्यम से सप्ताह में दो बार हम फसलों को देते हैं, जिससे हमारा फसल से उत्पादन भी अच्छा होता है और समय से जो है पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाती है। अगर ड्रिप सिंचाई पद्धति से अगर हम खाद का समावेश करते हैं तो किसान भाइयों को लागत में भी कमी आती है और उर्वरक हमारा जो है सीधे आधा हो जाता है और उसका उपयोग क्षमता भी पौधा हमारा अच्छे से कर लेता है। तो इस प्रकार से करते हैं। और दूसरा चीज़ कि अगर हम लगाने की बात करते हैं, खीरा हम दो प्रकार से लगाते हैं। एक तो खीरा सीधे हम बीज से लगाते हैं और दूसरा खीरा हम लगाते हैं पौधा तैयार करके। तो पौधा तैयार करके लगाना हमारे लिए अच्छा होता है। और इसके लिए हम जो दूरी की बात करते हैं तो पचास गुणे तीस सेंटीमीटर की दूरी पर हम पौधा लगाते हैं। क्योंकि किसानों का समस्या होता है कि हमको जितना उत्पादन होता है उतना उत्पादन नहीं मिल पा रहा है। तो इसके लिए हमारा उद्देश्य यही रहता है कि कम से कम या एक निश्चित दूरी पर लगाएं और निश्चित दूरी पर लगा करके जब प्लांट का जब संख्या ज़्यादा रहता है तो उनको उत्पादन भी अच्छा मिल पाता है। इन सब बातों को किसान भाइयों को ध्यान देना चाहिए।
पोषण के लिए सिंचाई बहुत आवश्यक है और जब पॉली हाउस में किसान खेती करेंगे तो ड्रिप इरिगेशन की बात आप करते हैं, लेकिन अगर मान लिया जाए कि जहाँ ड्रिप इरिगेशन उपलब्ध ना है किसान के पास, तो सतही सिंचाई करना चाहता है उसको, उसके पास अगर सतही सिंचाई की व्यवस्था है तो क्या संभव है?
सतही सिंचाई देखिए, सब्जी में अभी तक सतही सिंचाई अभी अधिकतर किसान हमारे कर रहे हैं। तो सतही सिंचाई का मतलब होगा कि हमारा खेत पूरी तरीके से समतल होना चाहिए, खेत में हमारा ज़्यादा जल जमाव की स्थिति ना होने पाए और सब्जियां हमारी जो है हल्की पानी की आवश्यकता होती है, यानी कम अंतराल पर जो है धीरे धीरे जो है हल्का हल्का सिंचाई करते रहना चाहिए।
बीज की उपलब्धता, ऐसा सुनने में आया कि बीज बाहर से मंगाया जाता है, बाज़ार में उपलब्ध सीधे नहीं है जहाँ से किसान खरीद के ले आके अपना काम करें, तो बीज की उपलब्धता कैसे होगी किसानों को?
देखिए, किसान भाइयों के लिए जो है बीज कृषि विज्ञान केंद्र में हम लोग पौधा तैयार करते हैं। कृषि विज्ञान केंद्र से संपर्क करके यहाँ से पौधा ले सकते हैं। और अभी जैसे हमारा पूसा संस्था जो नई दिल्ली में है, वहाँ पर भी किसान भाई वहाँ पे अगर आर्डर लगा देते हैं तो वहाँ पे पाल, पाली हाउस के लिए बीज वहाँ पर रहता है, चाहे टमाटर का बीज हो चाहे हमारा खीरा का बीज हो, वहाँ पर मिल जाता है।
और लेकिन अपने नज़दीकी कृषि विज्ञान केंद्र में अगर संपर्क करते हैं तो वहाँ पर उनको पौधा तैयार मिलेगा और उसी पौधा से वो अपना उत्पादन ले सकते हैं। और सब्जियों में क्या होता है कि ज़्यादातर किसान हमारे संकर किस्म का बीजों का ही प्रयोग करते हैं। तो संकर किस्म का बीज जो है हर जगह संभव नहीं हो पाता, दिक्कत होती है किसानों को। लेकिन कृषि विज्ञान केंद्र में अगर वो आएँगे तो उनको बीज और पौधा निश्चित तौर से मिलेगा।
सुनने में आता है कि पॉली हाउस के अंदर अगर खेती की जाए तो उसमें कीट और बीमारी का प्रकोप कम होता है बाहर की तुलना में। तो पॉली हाउस में अगर किसान करते हैं तो इससे झुलसा है, वो उसी लगता है खीरा में बहुत ज़्यादा, चाहे टमाटर में भी पकड़ता है। कौन कौन सी ऐसी बीमारी है जो टमाटर को और खीरा को प्रभावित करती हैं और कीड़ों का प्रकोप कैसे होता है, अगर होता है तो किसान क्या करेंगे?
पहले तो किसान भाइयों को यह ध्यान देना चाहिए कि सब्जी की खेती अगर हम करने जा रहे हैं तो जैसा कि हमने पहले बताया कि पर्याप्त मात्रा में अगर कंपोस्ट का प्रयोग होगा तो उसमें कीड़ा बीमारी न के बराबर ही लगेगा। क्योंकि अगर पौधा हमारा अंदर से मजबूत रहेगा तो बाहरी वातावरण तो इसमें पॉली हाउस में प्रभावित नहीं कर सकता है, लेकिन तब भी खीरा चाहे टमाटर में हमारा रोग व्याधि कम लगता है। अगर मान लीजिए हमारा टमाटर में मुख्य रूप से कुछ कीट लगते हैं, जैसे रस चूसने वाला कीट लगता है, तो रस चूसने वाला कीट लगेगा पत्ती के निचली सतह पर। रस चूसने वाला कीट जो होता है वो क्या करता है, रस को चूसता है और पत्ता हमारा सिकुड़ जाता है। तो ऐसी कंडीशन में किसान भाइयों को इमिडाक्लोप्रिड नामक दवा का समय समय पर चलाना चाहिए। और उसके बाद जैसा आपने बताया कि खीरा में जो झुलसा लगता है उसके लिए हमारे पास एक दवा आता है, रिडोमिल गोल्ड के नाम से आता है, और उसमें हम मैंकोजेब और मेटालिक्जिल दोनों हैं, उसका जो है दो ग्राम दवा को प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल बना करके अगर हम छिड़काव करते हैं तो खीरा में झुलसा से हमारा समस्या ख़त्म हो जाता है।
पोषक प्रबंधन के बारे में तो आपने जानकारी दी है, जो उर्वरक जो चाहिए उसमें, और केवल जैविक खेती अगर किसान करे और रासायनिक खाद का प्रयोग बिल्कुल ना करे तो पॉली हाउस में संभव है खेती?
बिल्कुल संभव है। हम जैविक खेती की जहाँ तक बात करते हैं तो जैविक खेती में हमने पहले भी बताया कि गोबर का सड़ा हुआ खाद का समावेश अगर हम करते हैं तो सारे पोषक तत्व तो हमको मिल जाते हैं। और उसमें जो हमारा जो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की मात्रा जो समय समय पर आवश्यकता पड़ती है तो उसका कुछ मात्रा हम केमिकल फर्टिलाइज़र से और कुछ मात्रा हम जैविक स्रोतों से स्रोतों से भी दे करके हम उसकी पूर्ति करके हम जैविक उत्पादन ले सकते हैं। क्योंकि पॉली हाउस में आप जानते हैं कि हमारा बाहरी वातावरण से पूरी तरीके से कंट्रोल होता है, तो कीट व्याधि का प्रकोप जब नहीं होगा तो हम रासायनिक दवा अनावश्यक रूप से उसमें डालेंगे नहीं। जब रासायनिक दवा का हम ज़्यादा समावेश नहीं करेंगे तो हमारा जो भी उत्पाद होगा पूरी तरीके से जैविक होगा।
फलों का प्रबंधन, बाजार तक पहुंचाना, या फल परिपक्व हुआ है कि नहीं हुआ है इसकी जानकारी, खासकर खीरा और टमाटर में कैसे किसान समझेंगे कि हमारा फल परिपक्व हो गया है, उसकी तुड़ाई कर लेनी चाहिए। अगर तुड़ाई कर लेते हैं, अगर बाजार दूरस्थ है, कहीं बाहर भेजना हो तो उसकी पैकेजिंग वगैरह या डिब्बाबंदी वगैरह कैसे करेंगे?
देखिए, खीरा में हमारा जब खीरा का हम लगाते हैं पौधा, पौधा लगाने के हमारा पच्चीस से लेकर के तीस दिन बाद खीरा में फूल आना शुरू हो जाता है और फूल आने के बाद फल बनने में जो है हमारा दस बारह दिन समय लगता है। तो इसमें हम कई तरह से हम जज करते हैं। जैसे मान लीजिए हमारा खीरा डेढ़ सौ ग्राम से लेकर के दो सौ ग्राम तक का वज़न का हो गया, तब भी हम तोड़ कर सकते हैं। अगर खीरा का लंबाई जो हमारा पंद्रह से लेकर के बीस सेंटीमीटर का हो गया तब भी हम तोड़ सकते हैं। तो ये खीरा तोड़ने का तरीका है। और चूँकि सब्जी का फसल जो हमको लगातार जो है खीरा को दो से लेकर के तीन चार दिन का अंतराल लगातार हमको तोड़ते रहना चाहिए, क्योंकि सब्जी में जितने जल्दी तोड़ाई होता है उतने जल्दी से हमारा जो है सब्जी का फल भी बनता है। और जब भी हम तोड़ते हैं तो आप देखते होंगे खीरा में जो डंठल लगा होता है, डंठल सहित फलों की तोड़ाई करना चाहिए। तो उससे क्या होता है, फलों का कीपिंग क्वालिटी जो है दूर बाज़ार तक भेजने के लिए बना रहता है। इस तरह से हम खीरा को ध्यान देना चाहिए। और टमाटर में टमाटर में हमारा जब फल बड़ा होने लगे, फूल आने के बाद एक प्रकार से उसमें लाइट कलर आ जाता है, तब लगता है कि हमारा टमाटर ऊपर से पीला होना शुरू हो रहा है। तो ऐसे दशा में टमाटर को भी हमको डंठल से ही तोड़ना चाहिए, इससे टमाटर का भी कीपिंग क्वालिटी बना रहता है, क्योंकि जो दूर बाज़ार तक हम आसानी से भेज सकते हैं। इन सब बातों को ध्यान दे करके और हमको पैकेजिंग करना चाहिए। पैकेजिंग हम जो है हमारे पास जो कूट का बर्तन, कूट का जो कार्टून होता है उसमें कर सकते हैं और बीच बीच में थर्मोकोल का लेयर लगाते हुए हमको पैकिंग करना चाहिए।
डॉक्टर साहब, हमारे किसान भाइयों को आपने बहुत अच्छी जानकारी दी, खास करके आधुनिक विधि से सब्जी की खेती कैसे करेंगे और इस विधि को अगर अपनाते हैं तो निश्चित रूप से उनको लाभ होगा। बहुत अच्छी जानकारी आपने दी, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। एक प्रगतिशील किसान भी हमारे साथ में है, तो उनको क्या लाभ हो रहा है इस कृषि विज्ञान केंद्र से, हम उनसे जानकारी प्राप्त करते हैं। क्या नाम है आपका?
उपेंद्र प्रसाद कुशवाहा।
आप सब्जी की खेती करते हैं?
जी, हर एक मौसम का खेती मैं कर रहा हूँ सब्ज़ी का। मिर्चा, टमाटर, फूल गोभी, बंद गोभी, साग साग का वैरायटी अनेकों प्रकार का खेती मैं कर रहा हूँ। कम लागत में सर से सलाह लेकर किस टाइम में कौन सा बीज लगेगा, किस टाइम पानी देना है, किस टाइम दवा देना है, किस टाइम उसको मतलब तुड़ाई भी करना, हर एक काम जो करना है सर से हम सलाह लेकर खेती कर रहे हैं।
अच्छा, कृषि विज्ञान केंद्र खुलने से इस क्षेत्र के किसानों को कुछ लाभ हुआ है?
बहुत लाभ हो रहा है। जो जिस खेत में हम लोग फ़सल लगाते थे वो फ़सल ख़राब हो जाता, वो फ़सल बच रहा है, हम लोग का आमदनी दुगुना हो रहा है। एक खेत में जैसे एक कट्ठा खेत है, दो कट्ठा खेत में वो तीन चार फ़सल हम लगा रहे हैं मौसम के हिसाब से। जैसे एक खेत में है तो क्यारी बना देते हैं, किसी में साग हो गया, किसी में मूली हो गया, जो भी फ़सल है अपना सही तरीका यहाँ से जानकारी लेकर करते हैं।
खीरा की खेती भी आप करते हैं, खास करके यहाँ बीज रहित खीरा, बिना बीज का खीरा है, टमाटर की खेती करते हैं, तो यहाँ जो कुछ उपलब्धि है उसका लाभ कुछ ले रहे हैं?
हाँ, लाभ ले रहे हैं। खीरा भी हम लगाते हैं। एक खीरा तो पहले लग जाता है पोली हाउस के, पोली हाउस का व्यवस्था हम लोग के पास है नहीं, तो जनवरी में हम लोग लगाते हैं। जनवरी से फरवरी तक अच्छे क्वालिटी का खीरा लेते हैं, उसको लगाते हैं, बहुत आमदनी अच्छा होता है, उसका साइज़ भी अच्छा होता है। एक दिन तोड़ते हैं तो उसको तीन रोज़ बाज़ार में बेचेंगे फिर भी ख़राब नहीं होता है।
बहुत अच्छी जानकारी आपने दी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
किसान भाइयों, कृषि विज्ञान केंद्र परसौनी पूर्वी चंपारण के एक पशुपालन वैज्ञानिक हमारे साथ में डॉक्टर शैलेंद्र कुमार रजक जी, जो कृषि विज्ञान केंद्र परसौनी पूर्वी चंपारण में पशुपालन वैज्ञानिक हैं। आपका स्वागत है। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब हम आपसे यह जानना चाहते हैं कि किसान जो चारे की खेती करते हैं उनकी पारंपरिक विधि है और ज़्यादातर किसान जो है वह हरे चारे पर उतना महत्व न दे के केवल चोकर और भूसा पर अपने पशु का देख रेख करते हैं, उसको भोजन देते हैं। लेकिन जिस तरह मनुष्य को संतुलित भोजन की ज़रूरत होती है उसी तरह से पशुओं को भी ज़रूरत होती होगी। तो पहले हरे चारे का क्या महत्व है, इसके बारे में कोई बतलाइए।
आपने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि संतुलित आहार जिस तरह से हम लोग को भोजन में मिलना चाहिए, उसी तरह पशुओं को भी हम लोग को संतुलित आहार देना चाहिए। अगर हम स्टेटस की बात कर लें कि हमारे देश में जो है चारे की क्या स्थिति है, तो उसमें अगर हम बता दें कि हमारा जो देश है लगातार जो है हमारे देश में पशुओं की संख्या बढ़ते जा रही है। इसके बनिस्बत में जो है खेती योग्य भूमि जो है लगातार कम होते जा रही है। अभी केवल हम लोग जो है 8.4 मिलियन हेक्टेयर पर ही जो चारे की खेती करते हैं, जो कि कुल खेती योग्य भूमि का केवल पाँच दशमलव दो थ्री प्रतिशत है। जैसा कि आपको अगर हम बिहार के बारे में बात करें तो 95 परसेंट जो किसान भाई हैं वो केवल जो है अपना भूसे देते हैं या तो कुटी देते हैं और उसके साथ में कभी-कभी खली भी दे देते हैं, लेकिन संतुलित आहार जो है अपने पशुओं को नहीं देते हैं। और अगर हम हरे चारे की बात करें तो हरा चारा एक ऐसा चीज़ है जिसमें कि सारे पोषक तत्व जो है मौजूद होते हैं और उसको खिलाने से जो है सारे पोषक तत्वों की जो है आपूर्ति जो है पशुओं को हो जाती है, जिसके चलते जो है आ, हमारा जो है पशुओं में किसी तरह की बीमारी नहीं होती है। जो हमारे किसान भाई नहीं देते हैं हरे चारे, उसमें देखा गया है कि पशुओं में जो है बांझपन की समस्या बहुत ज़्यादा हो जाती है। खास करके जो बार बार जो है गर्भधारण नहीं कर पा रही है, सीमेन दिया जा रहा है लेकिन गर्भधारण नहीं करती है, साथ में जो है उसका अगर दूध देने वाली है तो दूध का जो उत्पादन है वो घट जाता है और जो बढ़वार होने चाहिए जो जानवर में वो नहीं हो पाती है। इसलिए हम लोग को हरे चारे का जो है खेती जो है एक आधुनिक तरीके से और परंपरागत तरीके से जो हो रही है उसके अनुसार से हमको करने की ज़रूरत है।
हमारे किसान भाई जो हरा चारा की खेती करते हैं, जो अपने पशुओं को देते भी हैं, तो दो तीन तरह की फसलें हैं। ज्वार या जनेरा की खेती करते हैं या बरसीम की खेती करते हैं और इसी तरह के जई की खेती करते हैं। लेकिन इधर सुनने में आया है कि बहुत सारे ऐसे जो है पशु चारा के प्रभेद, नए नए प्रभेद आ गए हैं और आपके संस्थान में भी किसानों को मार्गदर्शन दिया जा रहा है, उसकी खेती भी आप करके किसानों को बतला रहे हैं, तो इसके बारे में कुछ जानकारी दीजिए।
चारे की जो खेती है उसको हम लोग दो भागों में बांटते हैं। एक तो है परंपरागत खेती जो चारा करते हैं और दूसरा है अपरंपरागत जिसको अनकन्वेंशनल बोलते हैं। उसमें हम लोग अभी जो है नई तकनीक जो आ रही है उसमें अजोला है, हाइड्रोपोनिक्स है और इसके साथ साइलेज भी हम लोग बना रहे हैं। लेकिन जो पहले हम लोग बात कर लें परंपरागत परंपरागत चारा के बारे में, तो उसका जो है आपको हम लोग जो है एक तो होता है परंपरागत तरीके से जो हम लोग कर रहे हैं खेती, उसको सालों भर हम लोग कैसे करें, इस पर हम लोग को ध्यान देना चाहिए। हमारे देश में जो है तीन सीजन होता है, जिसमें खरीफ है, रबी है और जायद है, जो गर्मा सीजन है। तो खरीफ सीजन जो आपका चलता है जून से लेकर के आपका सितंबर तक चलता है। इसके बाद रबी जो है आपका अक्टूबर से लेकर के आपका फरवरी तक चलता है और जो गर्मा है आपका मार्च से लेकर के जून तक चलता है। तो हमारा सालों भर किसान भाई कैसे चारा का उत्पादन करें, उसके लिए हम लोग बताते हैं कि हर एक सीजन में जो है दलहनी और अदलहनी दोनों का समावेश होना चाहिए। जबकि जो है बहुत सारे ऐसा देखा जाता है कि किसान केवल एक ही खेती, आपने प्रश्न भी पूछा कि एक ही खेती केवल करते हैं या दलहनी कर रहे हैं या अदलहनी कर रहे हैं, दोनों का समावेश नहीं करते हैं। तो अगर हम बता दें कि खरीफ सीजन में जो है दलहनी में जो फसल लगा सकते हैं, जो चारा लगा सकते हैं, उसमें आपका है लोबिया है, जिसको हम लोग काउपी भी कहते हैं, ग्वार है और स्टाइलो है। और अदलहनी में जो है उसमें हम लोग लगा सकते हैं मक्का, ज्वार और बाजरा। इसके बाद आता है रबी सीजन। रबी सीजन में जो है हम लोग अदलहनी में जो है जई की खेती कर सकते हैं, चुकंदर की खेती कर सकते हैं और दलहनी फसल में जो है बरसीम है, लुसर्न है, इसकी खेती हम लोग कर सकते हैं। इसके बाद आती है जायद, जो गर्मा सीजन होता है। गर्मा सीजन में जो है हम लोग जो रबी जो खरीफ में लगाए थे वही जो है फिर हम लोग गर्मा सीजन में भी लगाएंगे। जैसे कि आपको दलहनी में बताया कि मक्का लगा सकते हैं और बाजरा लगा सकते हैं और ज्वार लगा सकते हैं और दल दलहनी फसल में जो है लोबिया है और ग्वार है। लेकिन ऐसा देखा जाता है कि उत्तरी बिहार में जो है हमारे किसान भाई खास करके जो है रबी सीजन में जो है मक्का लगाते हैं, यहाँ बरसात में नहीं लगाते हैं। लेकिन ये मोस्टली जो है हर एक मैंने पूरे इंडिया की हम बात करें तो मोस्टली जो है ये खरीफ में किया जाता है।
ये तो आपने जानकारी दी जो परंपरागत तरीके से हमारे किसान चारा की खेती करते हैं उसके बारे में, लेकिन जैसा कि आपने कहा है अपरंपरागत, जिसकी जिसके बारे में उनको जानकारी पहले से नहीं है और नई नई विधियां आई हैं और जो किसानों तक आप लोग पहुंचा रहे हैं। अपरंपरागत तरीके से जो खेती करेंगे किसान, तो उसमें जिन फसलों की आपने चर्चा की, जैसे हाइड्रोपोनिक पद्धति है, वो किसान उसको कैसे अपनावें, क्या उनके घर पर हो सकता है कि नहीं। अजोला की बात है, अजोला का इस्तेमाल लोग चारे के रूप में भी करते हैं और अजोला का इस्तेमाल लोग शायद खेती में भी करते हैं, धान और खेती में भी उसका इस्तेमाल करते हैं, जो किसानों के लिए दोहरा लाभ देने वाली वो फसल है। तो उसके बारे में कुछ विस्तार से जानकारी दें।
जी, आपने जैसा अभी पूछा कि अपरंपरागत में हम लोग जो है अजोला की खेती और जो है हाइड्रोपोनिक्स की खेती कर सकते हैं और हम लोग यहाँ पे अपने केंद्र पर भी अजोला का और हाइड्रोपोनिक्स का जो चारा है वो हम लोग लगाए हैं, ताकि जो है फार्मर यहाँ पर आ करके, जो किसान बंधु हैं गांव करके आ करके अपने यहाँ लगाएं और इस तकनीक का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं। पहले मैं ये बता दूं कि अजोला जो है एक शैवाल का ही रूप है, जो कि जल के सतह पर तैरने वाला घास है। इसमें जो है प्रचुर मात्रा में आपका प्रोटीन पाया जाता है, मिनरल्स पाया जाता है और विटामिन्स पाया जाता है। ऐसा देखा गया है कि इसको खिलाने से गाय में जो है 10 से 15 परसेंट तक की जो है उसके उत्पादन में वृद्धि हो जाती है और उसके फैट और एसएनएफ में भी देखा गया है कि आपको 10 से 15 प्रतिशत की वृद्धि हो गई है। और इसको हम लोग इस जादुई गुण के कारण इसको हम लोग जो है एक जादुई फर्न भी कहते हैं। और इसका जो है आ, अगर हम लोग बात करें कि तो खेती में भी हम लोग यूज करते हैं, जो नाइट्रोजन का आपका जो कम हो जाती है, लेकिन अगर पशुओं के लिए हम लोग इसको यूज करें तो बहुत ही बढ़िया जो है प्रोटीन युक्त चारा है। गाय के अलावा जो है अजोला को हम लोग जो है बकरियों को दे सकते हैं, इसके बाद मुर्गी को भी दे सकते हैं, बटेर को भी दे सकते हैं, जिससे कि उनका फीड कॉस्ट जो है वो कम हो जाए, क्योंकि मैक्सिमम जो है मुर्गी में जो है आपका फीड कॉस्ट पे सबसे ज़्यादा खर्च होता है। हम अगर बता दें कि सेवेंटी परसेंट जो हमारा खर्चा होता है वो हमारा फीड कॉस्ट पे है। तो अगर हम अजोला को पाँच से दस परसेंट तक अगर फीड में हम इनकॉर्पोरेट करें तो हमारा जो है फीड कॉस्ट जो है कम हो जाएगा।
अब एक नई बात है, हाइड्रोपोनिक्स की बात आपने की है। किसान उसे अपने घर में कैसे कर सकता है? उसके लिए तो मशीन वगैरह की शायद ज़रूरत पड़ती है, तो किसान कैसे करेंगे उसको?
बिल्कुल ऐसा नहीं है, किसान जो है अपने घर में हाइड्रोपोनिक्स की खेती कर सकते हैं। उसमें जो है आपका अभी देखा जा रहा है कि जैसे पहले मैंने बताया था कि लगातार जो है खेती योग्य भूमि कम होते जा रही है। जो हाइड्रोपोनिक्स है आपका बिना खेत का खेती है और बिना खेत का हम लोग इसको उगा सकते हैं। जो फार्मर हैं, किसान भाई जो हैं, अपने घर में कोई भी ट्रे जो है, जो प्लास्टिक का ट्रे मिलता है या आप लकड़ी के अथी ट्रे पर भी कर सकते हैं या आप ये शीशा के ट्रे पर भी कर सकते हैं। तो कोई भी अपने अनुसार से ट्रे ले करके उसमें जो है पहले क्या करना है कि बीज को, बीज में हम लोग जो है दो चीज़ का बनाते हैं। एक होता है हमारा गेहूं का और दूसरा का होता है मक्का का, और इसके अलावा जो है हम लोग जई का भी बना सकते हैं। तो इसमें क्या है कि पहले जो है हमको बारह घंटे तक बीज को फुला करके रखना है। इसके बाद जो है फुलाने के बाद थोड़ा सा अंकुरन होने के लिए किसी जूट के बोरे में हम लोग को रख देना है। जूट में जब हो जाता है अंकुरन, इसके बाद हमको ट्रे पर ले करके उसको हम लोग इवेनली जो है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। और ऐसा देखा जाता है कि सात से दस दिन में जो है ये अजोला जो ये जो हमारा हाइड्रोपोनिक्स है आपका तीस से चालीस सेंटीमीटर तक की लंबाई हो जाती है। और उसको खिलाने से सबसे खास बात यह है कि हम इसको जड़ के साथ देते हैं पशुओं को। तो जड़ से देने के साथ क्या होता है कि जो पशु गर्म नहीं हो रही है, पशु कभी-कभी होता है कि बहुत दिन तक लंबा समय तक गर्मी में नहीं आती है, तो उसके लिए देना बहुत ही लाभदायक होता है, जो उसकी जल्दी आ जाती है।
केवल सूखा चारा पर ही पशुओं को नहीं पाला जा सकता है और केवल हरा चारा ही हम उसको खिलाते हैं तो अभी अनेक तरह की समस्याएं पशुओं के साथ आती हैं। तो मिश्रित चारा कैसे बनावेंगे किसान?
जी, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि जब भी हम लोग पशुओं की बात करते हैं तो चारा में जो है सूखा चारा भी होना चाहिए, हरा चारा भी होना चाहिए और दाना की मात्रा भी होना चाहिए। अगर हम लोग बोलते हैं कि एक जानवर को एक दिन में कितना खाना हम लोग को देना चाहिए, तो हम लोग फार्मर के हिसाब से बताते हैं। अगर वैज्ञानिक तरीके से हम लोग बोलेंगे तो समझ में नहीं आएगा किसान को, लेकिन अगर हम लोग फार्मर के अनुसार से बोलें तो हम लोग देखते हैं कि एक जानवर को जो 400 केजी से ऊपर की है उसको हम लोग को सूखा चारा जो है रोज़ चार से पाँच के जी देना चाहिए, हरा चारा जो है पच्चीस से तीस के जी देना चाहिए और दाना की जो मात्रा है उसमें हम लोग क्या देखते हैं कि जो दूध उत्पादन की क्षमता पर हम लोग देते हैं उसको कि हर एक तीन के जी पर गाय में एक के जी हमको दाना देना है और भैंस में जो है ढाई के जी पर एक के जी हमको दाना देना होता है।
आपने हमारे किसानों को, खास करके जो चारा उत्पादक किसान हैं, पशुपालक हैं, बहुत अच्छी जानकारी दी, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। किसान भाइयों, अभी हमने आपको जानकारी दिलाई है कि आधुनिक विधि से आप चारा का उत्पादन कैसे करेंगे। अब आपको हम जानकारी दिलाने का प्रयास करेंगे कि एक अनुभवी किसान हैं, पशुपालक हैं, वो कैसे चारा की खेती करते हैं और इस कृषि विज्ञान केंद्र से उनको कैसे लाभ मिल रहा है। आपका नाम क्या हुआ?
हमारा नाम बलराम प्रसाद है।
बलराम प्रसाद है।
जी।
आप तो पशुपालक हैं, पशु पालते हैं, चारे की खेती भी करते हैं, तो आपको किस तरह की चारे की खेती करते हैं और यहाँ पर जो नई नए जो प्रभेद आए हैं चारा का, उससे कुछ लाभ ले रहे हैं कि नहीं?
जी। पहले पारंपरिक तरीका से खे, खे, खेती करते थे।
पारंपरिक जो चारा के हाँ हाँ
आज यहाँ पे जब हमारे किसान आए तो उससे नया नया अजोला और नए नए हाइड्रोपोनिक का ले ट्रेनिंग लेकर अपने गाँव में कर रहे हैं।
हाँ हाइड्रोपोनिक।
हमारे किसान भाई यहाँ पर ट्रेनिंग लेकर अजोला का नया नया टेक्निकल का बरसीन का और सूडान का नया टेक्निकल से खेती करते हैं।
आपको बहुत बहुत धन्यवाद। किसान भाइयों, हमारे खेत खलिहान कार्यक्रम का समय समाप्त हो रहा है। मिलते हैं खेत खलिहान के अगले अंक में कुछ इसी तरह के रोचक और महत्वपूर्ण कार्यक्रम को लेकर। तब तक चाहेंगे आपसे अनुमति। नमस्कार।